योगी सरकार पार्ट टू के मंत्रिमंडल के गठन के बाद आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहली बार लखनऊ आएंगे और यहां पर वो मंत्रिमंडल के जो सदस्य हैं, मंत्री हैं, उनके साथ एक लंबी बैठक भी करेंगे। सुशासन का पाठ भी पढ़ाया जाएगा और भविष्य की योजनाओं पर भी चर्चा होगी। हमारे साथ में कैबिनेट मंत्री Sanjay Nishad जी हैं, उनसे बात करते हैं। मंत्री जी, प्रधानमंत्री आ रहे हैं और आज काफ़ी लंबी बैठक, इतनी लंबी बैठक का बड़ा कम मौका मिलता है।
हम लोग सौभाग्यशाली हैं और मैं तो बधाई दूंगा प्रधानमंत्री जी को कि आज बुद्ध पूर्णिमा के अवसर पर जो दुनिया में भगवान बुद्ध ने अपने संदेश को दिया, मानवता का स्थापित किया, उसी तरीके से आज इस बुद्ध पूर्णिमा के अवसर पर हम लोगों के राजनीतिक सचेतक, प्रचेतक और जिस तरीके से भगवान राम ने निषाद राज गले लगाया था, शांति, रावण राज खत्म, राम राज आया था, तो एक निषाद राज के वंशज के बेटे को इस 25 करोड़ की आबादी में अपने गले लगाया। माननीय मोदी जी के सुशासन मतलब नीतियों को, अमित शाह जी के सुशासन को, प्रबंधन को और माननीय योगी आदित्यनाथ के सुशासन को जो जनता ने मुहर लगाई है उसे सुदृढ़ किया जा रहा है। इससे बड़ा सौभाग्यशाली क्या हो सकता है कि खुद प्रधानमंत्री जी जिसमें हम लोगों के सामने आ रहे हैं, जो हम लोग मिलने के लिए टाइम दिए मांगते रहे और सबसे एक ही बार उत्तर प्रदेश के सभी मंत्रियों से मिलना और सबका हाथ डाल लेना, ये बहुत बड़ी बात है। हम लोग निश्चित रूप से अभी हमें साढ़े पाँच बजे बुलाया गया है कालिदास मार्ग पर और हम लोग बहुत सौभाग्यशाली हैं कि हमारा जो विभाग मिला, जिससे जिस समाज के लिए हम संघर्ष कर रहे थे, उसमें हमें सेवा का अवसर मिला।
कितनी अहम लगती है बैठक?
और प्रधानमंत्री खुद नीली क्रांति में प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना बनाकर ढेर सारी योजनाओं के माध्यम से मत्स्य पालकों को अनुदान देकर सुविधाएं दे रहे हैं। उसके लिए मैं गौरवान्वित हूँ, धन्यवाद देता हूँ। और इन विषयों पर अगर वो कुछ पूछते हैं तो निश्चित रूप से उस पर हम अपनी बातों को रखने का रख, रख कर उनसे निवेदन करेंगे और धन्यवाद देंगे, बधाई देंगे कि जो आपने इस मछुआ समुदाय या मत्स्य पालकों के लिए जो क्रांति लाई है, नीली क्रांति, उसके लिए बहुत बहुत बधाई है उनको।
अभी तो आप लोग मंडलों के दौरे पर थे, विभिन्न जिलों में गए, वहाँ की भी रिपोर्ट कार्ड पूरा बनाया, तो इन सब जानकारियों के साथ जा रहे हैं फिर आज?
आ, निश्चित रूप से वो तो माननीय मुख्यमंत्री जी का निर्देश था कि एक मंडल, आजमगढ़ मंडल हमें मिला, उसके धरातल का रिपोर्ट हमने हम लोगों ने माननीय मुख्यमंत्री जी को दे रखा है, रिप्रेजेंट कर रखा है और लिख के दे रखा है। और निश्चित रूप आज प्रधानमंत्री आ रहे हैं तो आज का हम लोग सौभाग्यशाली दिन है, सौभाग्य और गौरव दिन है, गौरवशाली दिन है कि प्रधानमंत्री ने जो गौरवान्वित किया है कि देश में मत्स्य मंत्रालय को कृषि मंत्रालय से अलग करके और उत्तर प्रदेश में भी पहली बार कैबिनेट मंत्रालय अलग करके कैबिनेट मंत्री बनाया है, तो इस गौरव को उनके सामने रखा जाएगा और आगे उत्तम इस उत्तर प्रदेश को उत्तम प्रदेश बनाया जा रहा है और मत्स्य उत्पादन में जो रोजगार के साधन भी देगा, दूसरा प्रोटीन युक्त भोजन भी देगा, तीसरा राजस्व की वृद्धि भी हमारा करेगा। तो ऐसे में हमारे उत्तर प्रदेश का जो मत्स्य विभाग है उसके लिए स्थान भी प्राप्त हो चुका है पूरे देश में।
काफ़ी कुछ सीखने को भी मिलेगा आज।
निश्चित रूप से वो सीखने वाले देख के ही सीख जाते हैं लोग। उतना काम उस तरीके के जो धरातल पर सत्तर साल से कोई ऐसा प्रधानमंत्री नहीं हुआ कि जो निचले पायदान पर गांव का गरीब गंवार किस तरीके से गांव की महिलाएं हुआ या गांव में नदियों के किनारे जंगलों में या कोसों दूर जो जिनके जीवन में सुधार नहीं है उनके जीवन स्तर में कैसे सुधार लाया जा सके और जो भी योजनाएं बनाए बिना भेदभाव के उसे धरातल पर कैसे लागू किया जाए, ये बहुत कुछ सीखने का उनसे अवसर मिला।
बहुत बहुत शुक्रिया बात करने के लिए। तो ये थे हमारे साथ में Sanjay Nishad जी, जिन्होंने कहा कि आमतौर पर प्रधानमंत्री जी से मिलने के लिए वक्त मांगना पड़ता है, लेकिन आज वो दिन होगा जब प्रधानमंत्री जी सभी मंत्रियों से एक साथ मिलेंगे, एक लंबा वक्त होगा और वहां पर अपने विभाग की जो योजनाएं हैं, जो आगे के लिए सोचा है, उन सभी चीज़ों को लेकर जा रहे हैं कि कुछ भी पूछा जाए बता सके, और वहीं दूसरी ओर प्रधानमंत्री से काफ़ी कुछ सीखने का भी एक अवसर मिलेगा। कैमरा सहयोगी राजू के साथ शैलेश अरोरा, ABP Ganga, लखनऊ।